हेलो एंड welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel की है और Microsoft Excel में खास क्या है, क्या सिखाने वाला हूँ, आइए आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके पास एक डेटा है। यहाँ पे देखिए नेम ऑफ प्रोडक्ट लिखा हुआ है, फिर प्राइस है, फिर यूनिट है। तो अभी हम क्या चाहते हैं, पहले तो हम इस पर बॉर्डर बना लेते हैं। तो बॉर्डर बनाने की तो शॉर्टकट की बहुत आसान है, आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है अल्ट एच बी ए। जैसे ही ये प्रेस करेंगे तो बॉर्डर ऑटोमेटिकली चारों तरफ लग जाएगा। अब ये बॉर्डर लग चुका है। यहाँ पर हमें यूनिट एंटर करना है, ये आपकी प्राइस है और ये यूनिट है। तो यहाँ पे हम यूनिट एंटर करते हैं, यहाँ पे छः किलो कर लेते हैं, छः के जी, ठीक है। यहाँ पे कर लेते हैं सात के जी, सेवन के जी, तो ये सेवन के जी कर दिया हमने और एंटर प्रेस करना है। और फिर यहाँ पे कर देता हूँ एट के जी, इस तरीके से हमने कर दिया। अब हमको इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करना है तो ये टेक्स्ट फॉर्मेट में है, ये नंबर फॉर्मेट में है। अब मल्टीप्लाई होगा कैसे, चलिए एक बार करके देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ 40 को हमने जैसे ही सेलेक्ट किया तो 40 का सेल एड्रेस आ गया बी टू, ठीक है। यानी 40 जो है बी टू में लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है। यहाँ से इंटू का साइन लगाइए और 5 केजी को सेलेक्ट कीजिए। 5 केजी कहाँ लिखा हुआ है, सी टू में लिखा हुआ है, सी टू यहाँ पे आ चुका है। और अब आपको प्रेस करना है एंटर। जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो ये हैश वैल्यू एरर करके आ जाएगा। अब ये हैश वैल्यू एरर आने के पीछे कारण यही है कि ये जो है आपका टेक्स्ट फॉर्मेट में है और ये जो है नंबर फॉर्मेट में है। तो अभी हम क्या करते हैं, इस पूरे डेटा को कर लेते हैं सेलेक्ट। ये सेलेक्ट कर लिया हमने पूरा डेटा और अभी हम यहाँ से इसको डिलीट बटन प्रेस कर देते हैं ताकि ये डिलीट हो जाए। अब ये पूरा सिलेक्शन में है। अब यहाँ से आपको जाना है नंबर पर, आप कंट्रोल के साथ वन बटन भी प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर जाइए और यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं या कंट्रोल वन भी प्रेस कर सकते हैं, दोनों काम कर सकते हैं। चलिए एक बार यहाँ से भी करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे क्लिक कर दीजिए तो सेम यही विंडो ओपन होगी। अब ये पार्ट तो सिलेक्शन में है, आप देख ही सकते हैं यहाँ पे। अब हमें क्या क्या करना है, यहाँ से कस्टम पे जाना है और कस्टम पे जाने के बाद ये जो जनरल बना हुआ है इसको हम हटा देते हैं, ठीक है। अब आपको क्या टाइप करना है, यहाँ पे जीरो टाइप करना है। आप जीरो भी टाइप कर सकते हैं, हैश भी टाइप कर सकते हैं। अभी मैं आपको हैश भी टाइप करके दिखाता हूँ। अब यहाँ पे डबल इंवर्टेड कोट्स को ओपन करना है और क्या सिंबल आपने देना है वो यहाँ पे दे दीजिए, केजी देना है और डबल इंवर्टेड कोट्स को क्लोज कर दीजिए और यहाँ से कर दीजिए ओके। जैसे ही ओके करते हैं तो अब आपको यहाँ पर केजी नहीं टाइप करना, ये बात ध्यान रखनी है, आपको केजी नहीं टाइप करना, आपको केवल वो नंबर टाइप कर देना है। लाइक यहाँ पे फाइव है तो केजी अपने आप आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं फाइव केजी आ रहा है और इसका कैलकुलेट भी करके दे रहा है हमें, ठीक है। यहाँ पे सिक्स करना है हमको, केजी नहीं लिखना है, केजी अपने आप आएगा। ये एट हो गया और फिर यहाँ पे नाइन कर देता हूँ, तो नाइन करेंगे तो यहाँ पे ये अपने आप आएगा। बस इस पे डबल क्लिक कर दीजिए आप और आपका आंसर आ जाएगा सबका, ठीक है। I hope कि ये बात समझ में आई होगी। इससे पहले भी इसको लेकर के मैंने एक वीडियो बनाई थी, एक काम और रह गया है, इसको हम चेक कर लेते हैं कि क्या इसको हम रुपीस फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं या नहीं। तो इसको पूरा ले लीजिए सिलेक्शन में, ठीक है, ले लिया। अब यहाँ से हमें कहाँ जाना है, यहाँ से हमें जाना है सीधा जनरल पे। इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है, सकते हैं, इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए मैंने रुपीस का फॉर्मेट सेलेक्ट कर रखा है, तो इंडियन रुपीस में ये आ रहा है, ठीक है। इसी तरीके से इसको भी आप कर देंगे तो ये भी इंडियन रुपीस में आएगा। तो यहाँ से जा करके और यहाँ से जा करके और फिर इसको करेंसी बना दीजिए, तो ये भी इंडियन रुपीस में आएगा। तो आपका फॉर्मेट कुछ इस तरीके का हो जाएगा। I hope. अब आपको दूसरी बात बता देता हूँ, यानी हैश को लेकर के बता देता हूँ। तो यहाँ पर इसको मैं हटा देता हूँ, ये जो हमने बनाया ना केजी वगैरह वगैरह, इसको मैंने हटा दिया। अब इसी पार्ट को हमने रखा है सिलेक्शन में, कंट्रोल के साथ अल्फा न्यूमेरिक की वन प्रेस करते हैं, सेम यही चीज आ गया। अब यहाँ पर जीरो के बजाय हम अगर हैश लगा देंगे तो हैश का मतलब भी एक्सेल जो है नंबर कंसीडर करता है, तो यहाँ पर हैश लगा देंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पे हैश लगा दिया है मैंने, और अब यहाँ पर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर केजी अपने आप आएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सेवन प्रेस किया मैंने तो केजी अपने आप आ गया, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं अगर 89 प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे देखिए ये अपने आप आएगा। अब ये जो है कोई एरर वैल्यू नहीं है, ये कॉलम छोटा पड़ जाता है तब ऐसी दिक्कत आती है। यहाँ पर मैं लिखता हूँ 56, तो यहाँ पे देखिए टोटल अपने आप होके आ जा रहा है। I hope की बात समझ में आ गई होगी आपको, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती हो तो आप इसे शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.